इस वीडियो में हम class seventh subject maths chapter two fractions and decimals exercise two point one के question question six seven eight solve करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Salil wants to put a picture in a frame. Salil जो है एक पिक्चर को फ्रेम में लगाना चाहता है। The pictures is seven whole three upon five centimetre wide. Picture की चौड़ाई जो है seven whole three upon five centimetre है। To fit in the frame the picture can not be more than seven whole three upon ten centimetre wide. Picture की चौड़ाई जो है फ्रेम से थ्री अपॉन वो seven whole three upon ten centimetre की चौड़ाई से ज़्यादा नहीं हो सकती। तो how much should be the picture be trimmed. तो हम जो है पिक्चर की कितनी छांट काट छांट कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमें गिवन है, क्या क्या गिवन है हमें। एक तो पिक्चर की चौड़ाई गिवन है, तो width of the picture seven whole three upon five centimetre. अब ये हमारे मिक्स्ड फ्रैक्शन में गिवन है, इसे हम सिंपल फ्रैक्शन में चेंज कर लेंगे। फाइव सेवन या थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में थ्री ऐड करेंगे तो थर्टी एट अपॉन फाइव हो जाएगा। और हमें फ्रेम की चौड़ाई गिवन है, तो width of the frame is equal to seven whole three upon ten centimetre. इसे भी हम सिंपल फ्रैक्शन में चेंज कर लेंगे, तो टेन सेवन जा सेवेंटी, सेवेंटी और three, seventy three upon ten centimetre. अब हमें ये बताना है कि पिक्चर की हम कितनी काट छांट कर सकते हैं। तो हम, हमारी जो है पिक्चर बड़ी है और फ्रेम हमारा छोटा है, तो हम पिक्चर की चौड़ाई में से फ्रेम की चौड़ाई को माइनस कर देंगे, तब हमारा आंसर फाइंड हो जाएगा। तो यहाँ हम स्टूडेंट्स राइट करेंगे to fit in the frame picture should be trimmed in the Width by picture की चौड़ाई है हमारी thirty eight upon five minus frame की चौड़ाई है सेवेंटी थ्री अपॉन टेन। अब देखिए स्टूडेंट्स, एलसीएम आएगा हमारा टेन, क्योंकि फाइव की टेबल में भी टेन आता है और टेन की टेबल में भी टेन आता है, तो एलसीएम हम टेन ले सकते हैं। फाइव से टेन को डिवाइड करेंगे, फाइव टू जा टेन, टू आया, टू से ऊपर वाले नंबर में मल्टीप्लाई कर देंगे, टू एट जा सिक्सटीन, कैरी वन, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स और वन सेवन, माइनस टेन से टेन को डिवाइड किया तो टेन वन जा टेन वन आया, वन से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेवेंटी थ्री बन जा सेवेंटी थ्री। अब सेवेंटी सिक्स में से सेवेंटी थ्री को माइनस किया तो थ्री बचा हमारा, अपॉन में टेन आया, तो थ्री अपॉन टेन हमारा आंसर आ गया। यानी कि पिक्चर की थ्री अपॉन टेन सेंटीमीटर काट छाँट हमें करनी पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, Ritu ate three upon five part of an apple and remaining apple was eaten by her brother Somu. Ritu ने एक सेब का पार्ट थ्री अपॉन फाइव खाया और शेष सेब उसके भाई सोमू ने खाया। How much part of the apple did Somu eat? सेब का कितना भाग जो है सोमू ने खाया। Who had the larger share, किसका हिस्सा ज़्यादा था। How much, और कितना ज़्यादा था, यह हमें फाइंड करना है स्टूडेंट्स। अब देखिए, अब हम निकालेंगे, रितु खाती है three upon five part apple का। अब सोमू कितना खाता है, सोमू का पार्ट निकालेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, part of the apple eaten by Somu.
अब देखिए एक सेब है, एक सेब में से जो है थ्री अपॉन फाइव तो जो है रितु खा लेती है। अब वन में से जो है थ्री अपॉन फाइव को माइनस कर देंगे, जो पार्ट बचेगा वह जो है सोमू का खाया हुआ पार्ट होगा। अपॉन में वन मान लेंगे, एलसीएम आएगा हमारा फाइव, वन से फाइव को डिवाइड करेंगे, वन फाइव जा फाइव, फाइव आया, फाइव से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव वन जा फाइव, माइनस फाइव से फाइव को डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, वन से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री बन जाए three, is equal to five में से थ्री माइनस किया तो टू बचा, two upon three, sorry students two upon five. तो टू अपॉन फाइव पार्ट जो है वो जो है सोमू ने खाया। अब उसमें ये पूछ रहा है कि क्वेश्चन में कि who had the largest share, किसने ज़्यादा पार्ट खाया। तो देखिए रितु का पार्ट है थ्री अपॉन फाइव और सोमू का है टू अपॉन फाइव, ठीक है। तो दोनों के पार्ट का हम कंपेयर करेंगे, रितु का है थ्री अपॉन फाइव और सोमू का है टू अपॉन फाइव। तो डिनोमिनेटर तो हमारा सेम है, तो न्यूमरेटर में देखेंगे तो थ्री बड़ा है, तो ये पार्ट जो है थ्री अपॉन फाइव रितु का है, तो रितु ने जो है सोमू से ज़्यादा सेब खाया, तो रितु का हिस्सा ज़्यादा है, तो ये हो जाएगा three upon five greater than two upon five. तो रितु ने जो है ज़्यादा हिस्सा खाया, तो यहाँ लिख देंगे therefore Ritu had the larger share. अब कितना खाया ये भी हमें फाइंड करना है, ठीक है। यहाँ राइट करेंगे हम, Ritu had taken part of apple more than her brother Somu is equal to three upon five minus two upon five. LCM लेंगे तो फाइव आएगा। जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो ऊपर के नंबरों को ऐसे ही राइट कर देते हैं, तो three minus two is equal to three में से टू माइनस किया तो वन बचा अपॉन में फाइव, तो वन अपॉन फाइव पार्ट जो है रितु ने सोमू से ज़्यादा खाया।
क्वेश्चन नंबर 8 है, Michael finished colouring a picture in seven upon twelve hour. Michael ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य जो है वो सेवन अपॉन ट्वेल्व आवर में कंप्लीट किया। Vaibhav finished colouring the same picture in three upon four hour. Vaibhav ने उसी तस्वीर में रंग भरने का कार्य जो है थ्री अपॉन फोर आवर में, में किया। हु वर्कड लॉन्गर, किसने ज़्यादा समय कार्य किया। By what fraction was it longer, यह समय कितना ज़्यादा था। तो देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 8 है, Michael Michael finished colouring the picture in seven upon twelve hour और Vaibhav finished colouring the picture in three upon four hour. अब जो है हम इन दोनों का जो है डिनोमिनेटर सेम करेंगे और दोनों में कंपेयर करेंगे कि किसने जो है ज़्यादा समय काम किया। तो देखिए सेवन अपॉन ट्वेल्व है हमारा और यह है थ्री अपॉन फोर। अब यहाँ पर जो है इसमें है ट्वेल्व, इधर है फोर, तो फोर में हम कितने से मल्टीप्लाई कर दें कि ट्वेल्व हो जाए, तो थ्री से करेंगे तो थ्री फोर जा ट्वेल्व होते हैं, तो थ्री से नीचे और थ्री से ही ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे। तो seven upon twelve, three three जा नाइन अपॉन थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो देखिए, तो यहाँ हम दोनों में कंपेयर कर रहे हैं, डिनोमिनेटर हमारे सेम हो गए। न्यूमरेटर में देखेंगे तो ये समय जो है पहला वाला जो है वो माइकल का है, दूसरा वाला जो है वो वैभव का है। तो यहाँ पर दूसरे वाले में नाइन है, नाइन अपॉन ट्वेल्व है। तो वैभव ने जो है ज़्यादा समय तक कार्य किया, ठीक है। तो यहाँ पर इधर हो जाएगा seven upon twelve greater than nine upon twelve. तो यहाँ हम राइट कर देंगे, therefore Vaibhav worked longer. अब देखिए हमें ये बताना है कि वैभव ने कितना ज़्यादा समय लिया। तो देखिए longer time, time by taken longer time by Vaibhav is equal to nine upon twelve minus seven upon twelve is equal to LCM लेंगे हम ट्वेल्व, तो यहाँ आएगा ऊपर nine minus seven is equal to two upon twelve. अब ये दोनों नंबर जो हैं टू की टेबल से कैंसिल हो रहे हैं, तो हम टू से कैंसिल कर देंगे, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन अपॉन सिक्स आवर जो है वो ज़्यादा समय वैभव ने लिया।